हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब मैं हूँ विश्व तो आज के इस वीडियो में लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Excel में cell message कैसे लगाते हैं अब जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि name वाले column में मैं किसी भी cell को select करूंगा तो यहां पर देखिए message लिखा हुआ रहा है यानि कि जो भी इसको select करेगा वो जान जाएगा कि यहां पर enter the name in uppercase only यानि कि यहां पर जो नाम type करना है वो uppercase में type करना है इसी तरीके message अकर मुझे इधर लगाना है तो सबसे पहले मुझे क्या करना है अपनी cell जो है वो select कर लेनी है ठीक है मैंने cell select कर ली उसके बाद ऊपर के ribbon में data tab पर click करना है उसके बाद right side में यहां पर आपको data validation का option मि क्लिक कर दीजे तो कुछ ऐसा box आपके सामने open होगा अब यहां पर हमको setting वाले option में any value select रहने देना है ठीक है any value उसके बाद यहां input वाले message भी जाना है और title में आप info दे दीजे माल लिजे कि मैंने info यहां पर type कर दिया उसके बाद input message में जो message आप display कराना चाहते हैं for example हम same message ले लेते हैं enter name in upper case only ठीक है उसके बाद जैसे आप ok पर click करेंगे उसके बाद यहां पर जिस cell को भी आप select करेंगे तो यहां पर देखी इस तरीके के message आपको यहां सामने दिखाई पड़ेगे यह देखी ठीक है